हेलो फ्रेंट्स मैं डिप्ती गाड़निंग वी दिप्ती में अब सभी का स्वागत करती हूं दोस्तों आज हम एक पर्टिलाजर के बार में बात करेंगे जिसको हम प्लांस पर डालते ही बेजन प्लांस में जाना जाएंगे कल्या नहीं बनते होंगे तो कल्यां भी आएंगे नहीं खिलते हैं तो बहुत ही बैतरी अट्रीक ब्हुत हो जाएगा दोस्तों और प्लांस का ग्रोथ ही नहीं होता हो तो बहुत ही अच्छे से ग्रोथ होगा नीं ब्रांचेश भी और यह फटिलाजर जो है ड्रफिलाजर है दोस्तों इसे बनाने मेंगे हम कभी भी डाल सकते हैं और वह पर रह्त युंड़र को आइस क्यों कि आपने जिलें लाइक नहीं कि यह टो है तो लाइक कि किईक किजिए और रेंट का सबस्क्राइब भी किजिए दोस्तों ताकि मुझे मोटिवेशन मिलते रहेगी और मैं आगे भी नियुने वीडियो बना सकते हूं दोस्तों तो उस फटलाइजर का नाम है सीवीड फटलाइजर जो कि बिल्कुल और्गानिक है दोस्तों यह बहुत सारे जगा पे मिलता है हम इसे कोई भी प् फटलाइजर है दोस्तों कभी कभी हमें साघरिका के नाम से भी मिलता है और वह भी यहीजीड का ही हुट लेजर है और हम उसे भी लाकर रख सकते हैं दोस्तों तो अगर हम बिगनर्स हैं तो इस फटलाइजर को अपने घर पे रखना चाहिए आपने गाडन में सामिल करना चाहिए क्योंकि हमें अक्षर यह नहीं पता रहता है अगर chemical fertilizer हमें यूज़ करते हैं तो कितना quantity में हमें डालना चाहिए और कभी-कभी ज्यादा हो जाता है तो plants खराब हो जाते हैं उसके बज़े से कौन सा fertilizer कितने quantity में डालेंगे और experience नहीं रहता है कि हम कौन सा fertilizer को किस टाइप यूज़ करेंगे तब तक हम organic fertilizer अगर अपने प्लांस पर डालेंगे तो यह हमारे लिए plants के लिए बहुत अच्छा है दोस्तों और ये जो fertilizer है दोस्तों ये liquid form में भी आती है और यह हमें इंदॉन में दोस्तों तो यह मेरा denote को बॉटल है यह 500 ml वालाव वॉट् mound है तक हम इस फटीलाजर को औ em spare मिलखो ऑसली आफ कर सकते हैं लूट करें इस एero wax पानी में । इस बिल्टी में मैंने इसका एक ढाल दौगी इसका जो रेशु है दोस्तों वो एक लिटर पानी में हम दस मतलब संदने डालंगий और डालते ही ये अच्छे से डिजॉल्व हो जाएगा पानी में और उसको हम जितना quantity अपने पांस में देना चाहिए पानी उतना quantity का हम पानी दे देंगे दोस्तों और अगर थोड़ा ज्यादा भी डल जाते तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों ये दिखे मैंने इतन इसे हम हर प्लांट पर थोड़ा- ठ्क्रण घ्ल mm और इसका अगर थोड़ा जादा हो जाता है तो प्लांट पे कोई म anywhere नहीं हो होने से भी plants खराब नहीं होंगे दोस्ताँ और बाकि जितना भी fertilizer होता है अगर थोड़ा बहुत जादा हो जाता है तो problem हो और एक benefit यह ऑठनी है धोस्तों यह fertilizer हम हर पोध्ध में डाल सकते हैं पर बाक्पी fertilizer हम हर लान्ट में नहीं डाल सकते हैं दोस्तों चाहें वह और गानिक फटलाइजर भी क्यों ned हो वह वह पर अंद्ज नहीं डाल सकते हैं से कि क्डायाजिक नौस को टालते ही वह यह खराब होना शुरू हो जाएंगे दोस्तों और वह सारे प्लांस पर डालने का तरीका भी है दोस्तों पर यह जो एक फटिलाइजर है यह हम किसी भी प्लांस पर डाल सकते हैं और यह फटिलाइजर जो है दोस्तों यह और भी बहुत सारे मतलब तरीके से हम यूज कर सकते हैं जैसे कि इसका granule form में यह fertilizer आता है दोस्तों और granule form में जो आता है उसको हम जब soil को prepare करते हैं ज्यादा से ज्यादा लेट होगा तो 20 दिन में डाल देंगे दोस्तों और इस fertilizer को हम अपने plants पर spray भी कर सकते हैं दोस्तों अब मैं spray भी करके आपको दिखाऊंगी इसको हम spray bottle में भर देंगे और अच्छे से हर प्लांट में हर एक पत्तों में डाल देंगे दोस्तों उससे क्य सेवट फटिलाजर से क्या होता है दोस्तों प्लांट को जितना भी माइक्रो एंड माक्रो निट्रेंस की कमी होती है वो सारा फुलफिल हो जाती है दोस्तों इसलिए हमें इस fertilizer को रखना चाहिए सबसे बहुत अच्छे बात यह है कि हम हर प्लांट में इस fertilizer को ढाल सकते हैं यह दिखिए दोस्तों मैंने अब स्प्रेय बोटल में भी भर दिया हूं अब इसको हर प्लांट में स्प्रेय करोंगी और मेरे घर के पास जो है कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है दोस्तों इसलिए थोड़ा सा आवाज आ रहे हैं साइट से इसको देखिए दोस्तों हर एक इंडोर प्सक्रेय हम इसे कर सकते हैं दोस्तों एक ध्यान देने वाली बात यह sih दोस्तों जब भी कलिया आती है देखिए यह चोटा सब ऊधा है इसमें बहुत सरे कलिया हैं और पूल भी खिलते हैं तो उस टाइम में क्या होता है दोस्तों इंसेक्ट भी आते हैं तो जब इंसेक्ट आता है तब हमें क्या करना चाहिए नीम का ओयल सिंपल नीम ओयल लेना है और अच्छे से थोड़ा सा तींचा ट्रॉप एक लिटर पानी की बात में कर रही हुए हम इसमें भीम का लिक्विड एड्ट करके अच्छे से हर प्लांट में डाल दीजिए दोस्ता हुए बनना खाली नीम ओयल का भी आप स्प्रे कर सकते हैं हर हफ़ते में दोस्तों उसमें क्या होगा जो भी इंसेक्ट होगा या फिर यह प्लांस पर बहुत सारा कभी कभी मिली प्रवाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वाग्वा बनाते हैं, तीन टाइप का और्गानिक पेस्टिसाइड बना कर दिखाएंगों दोस्तों, वो आप देखिए, आपको जो भी सुटेबल लगता है, आप उसमें से डालिए, वो बहुत ही बढ़िया पेस्टिसाइड है, और फ्री में वो पेस्टिसाइड जो है हम बना सकते है दोस्तों, उसमें कोई कॉस भी नहीं लगता है, और वो और्गानिक है, इसलिए बहुत अच्छे से काम करेगा, तीन चार बार हम जैसे ही प्लांस पर डालेंगे, तो सारा जो इंसेक्ट बगरा होगा, या फिर कोई भी किड़े, या फिर कोई भी रोग बगरा भी अगर प बगरी फूँ सकते हैं, और मेरा वीडियो को लाइक किजिए, मेरे चेनल को भी सब्सक्राइब करेगा, तैकी मैने और भी अच्छा अच्छा वीडियो लेकर आ सकती हूँ, और अच्छा अच्छा टॉपिक पे भी आ सकती हूँ, दोस्तों, मुझे थोडा सा Confidence मिलेगा, मो झाली!